सो केंदेने के दोस्ती यते मुहबबत दी कोई जबान नहीं हुंदी शायद इसे कारण अमिठी दा आरिफ ते सारस पंची एक दूजे दे पक्के दोस्त बन गेने पर इस दोस्ती नू जल्दी ही किसे दी नजर लाग गई जिस्तों बाद इना नू एक दूसरे तों दूर होना पया इब शोड़ा दोवा लेही बड़ा दुखदाई सी करीब एक महीने बाद जब दोवा दा कानपुर देचिडिया कार्चे मिलन होया ताब पूरा महौल पावख हो गया ते दोवा दी अक्खांच हंजूट चलकाए अपां अक्सर सुन दियां की महबबत, उमर, रंग, रूप, तरमजात नहीं देखती पर कदी-कदी ऐसास खुन दै की महबबदियां अक्खा ही नहीं हो दियां एक कुछ भी नहीं देखती इसे महौबबत दी जिन्दा जागदी मिसाल है, अमेठी दा महमद आरिफ देउस दा साथी दोस्त, सारस क्यों? सुन के भाइव हुई ना? बला सारस कि में किसे इन्सान दा साथी हो सकता है? एगल साच जे द्रसल बीते साल मार्च महीने अमेठी दिपेंड मढका दा आरेफ दे बाल मदद दिली देख रहा सी, बस फेर की सी, आरेफ वी उसनों चुके अपने कार लेया आये, ते उस दे सक्मा दी मल्लम पड़ी की दी. आरेफ दे सेवा हम दर्दी ने सारस दा दिल जित लिया, मारताड करन दे युग वेच, शायद सारस ने आरेफ दे वेच एक सचा इंसान वेख लिया सी, ठीक हों दे बावजूर, सारस आरेफ दे नाल उस दे कार दे वेच ही रैंड लाग पया, आरेफ ही अपने बच्चे अपने इस दोस्त पंची दी देख पाल करन लाग पया, मोहबद पर वान चरती री इत्थों ता कि आरेफ दे परिवार ने भी सारस नो अपने परिवार दा मेंबर ही मान लिया, पर कैन दे ने ना कि सच्चे प्यार नो नजर वी छेती लग दिया, आरेफ दे सारस दोमा द दिली बड़ा दुख थाई सी, पर कैन दे ने ना कि जे कर मोहबद सच्ची होवे ता रांग जरूर लिया दिये, जिसने नतीजे वजों बीते दिन करीब एक महीने बार फिर दूमा दूस्ता दा कानपुर्दे चिडिया करदे विच मिलन होया, सारस दा पंदरा दिना दा क सारस दियां आखा मेच उसनू मिरन दी कुशी ते वे छोड़े दा दर्द चलक रहा सी, आरिफ नू वेके सारस ने अपने खाम फिलाए पाज के आरफ दे गल लग करण की कोशिश की थी, पर अपसूस पिंजरेदियां सलाखा ने दो सच्चे दूस्ता नू गल लग मुहब उस दियां नजराने करने सी बड़े आखे सवाल मैजुदा कुना सी उसनू वेकता मुड के के में विरु रिपोर्ट तेली पूस्ट पंजाब हरेना हिमाचल